Chanakya IAS academy current affairs में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे भारत रत्न के बारे में। इस साल देश के पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, पूर्व पीएम नरसिम्हा राव और हरित क्रांति के जनक डॉक्टर एमएस स्वामीनाथन को भारत रत्न दिया जाएगा। इससे पहले लाल कृष्ण आडवाणी और कर्पूरी ठाकुर को भी भारत रत्न देने की घोषणा की गई थी। ऐसा पहली बार हो रहा है कि एक साथ पांच लोगों को भारत रत्न से सम्मानित किया जा रहा है। केंद्रीय गृह मंत्रालय के अनुसार एक साल में अधिकतम तीन लोगों को ही भारत रत्न से सम्मानित किया जा सकता है। हालांकि इस साल 2024 में भारत रत्न के लिए पांच लोगों के नाम की घोषणा की गई है। ऐसे में अब सरकार ने नियमों में कुछ बदलाव किए हैं या फिर इन पांच हस्तियों में से कुछ को 2024 से पहले के किसी वर्ष में सम्मानित करने का फैसला किया है, ये फिलहाल स्पष्ट नहीं है। तो आज हम सबसे पहले बात करेंगे भारत रत्न से जुड़े कुछ तथ्यों के बारे में। भारत रत्न देने की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस को तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। जाति, व्यवसाय, पद या लिंग के भेदभाव के बिना कोई भी व्यक्ति इस सम्मान के लिए पात्र है। यह मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र में उच्चतम स्तर की असाधारण सेवा प्रदर्शन की मान्यता के लिए प्रदान किया जाता है। भारत रत्न के लिए सिफारिशें स्वयं प्रधानमंत्री द्वारा राष्ट्रपति को की जाती हैं। इसके लिए किसी औपचारिक अनुशंसा की आवश्यकता नहीं होती है। पुरस्कार प्रदान किए जाने पर प्राप्तकर्ता को राष्ट्रपति द्वारा हस्ताक्षरित एक सनद यानी कि प्रमाण पत्र और एक पदक प्राप्त होता है। पुरस्कार में कोई मौद्रिक अनुदान नहीं है। हर साल ज्यादा से ज्यादा तीन लोगों को ही भारत रत्न से सम्मानित करने की परंपरा रही है। संविधान के अनुच्छेद 18 एक के अनुसार पुरस्कार का उपयोग प्राप्तकर्ता के नाम के उपसर्ग या प्रत्यय के रूप में किया जा सकता है। यदि कोई व्यक्ति विजेता इसे आवश्यक समझता है तो वह अपने biodata, letter head, visiting card आदि में निम्नलिखित अभिव्यक्ति का उपयोग भी कर सकता है। सबसे पहला सम्मान स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजागोपालाचारी, पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और वैज्ञानिक डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमन को उन्नीस सौ चौवन में दिया गया था। अब तक कुल 48 लोगों को भारत रत्न सम्मान दिया जा चुका है। आखिरी बार ये सम्मान साल 2019 में दिया गया था। ये पहला मौका है जब एक साथ पांच लोगों को इस सम्मान से सम्मानित करने का ऐलान किया गया है। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि पिछले कुछ सालों से किसी को भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया था। अभी इस बात की घोषणा नहीं हुई है कि किस शख्सियत को किस साल के लिए ये पुरस्कार दिया जा रहा है। राज्य सरकार भारत रत्न पाने वाले हस्तियों को अपने राज्यों में सुविधाएं भी उपलब्ध करवाती हैं।
कुछ वर्ष ऐसे भी रहे हैं जब ये सम्मान किसी को भी नहीं दिया गया, जैसे कि 1956, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ चौंसठ, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ सड़सठ, उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर सत्तर, उन्नीस सौ बहत्तर से लेकर चौहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यासी, बयासी, चौरासी और छियासी, उन्नीस सौ तिरानवे से छियानवे, दो हज़ार से दो हज़ार दो और दो हज़ार आठ के बीच, दो हज़ार दस से दो हज़ार तेरह के बीच और दो हज़ार बीस से दो हज़ार बाईस में भारत रत्न नहीं दिया गया। अब हम बात करेंगे चौधरी चरण सिंह के बारे में। देश के पूर्व पीएम और उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम रहे चौधरी चरण सिंह का जन्म उत्तर प्रदेश के ही मेरठ में साल 1902 में हुआ था। चौधरी चरण सिंह ने 28 जुलाई उन्नीस सौ उन्यासी से 14 जनवरी 1980 तक देश के प्रधानमंत्री के रूप में काम किया है। प्रधानमंत्री के पद पर आसीन होने से पहले उन्होंने दो बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। 1967 में वह पहली बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। हालांकि 17 अप्रैल 1968 को उन्होंने मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया था। 17 फरवरी 1970 को वे फिर से दोबारा प्रदेश के सीएम बने। चरण सिंह पहली बार 1937 में उत्तर प्रदेश के छपरौली विधानसभा से विधायक चुने गए थे। इसके बाद उन्होंने 1946, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सड़सठ में निर्वाचित क्षेत्र का प्रतिनिधित्व किया था। इसी सीट से जीतकर वे मुख्यमंत्री बने और बागपत लोकसभा सीट से जीतकर प्रधानमंत्री बने। चौधरी चरण सिंह ने चुनाव लड़ना कांग्रेस से शुरू किया, लेकिन 1967 में पार्टी का साथ छोड़कर उन्होंने भारतीय क्रांति दल नाम से अपनी पार्टी बना ली। 1977 में देश में जनता पार्टी की सरकार बनने के बाद चौधरी चरण सिंह ने केंद्र की राजनीति का रुख किया। pv narsimha rao की अगर बात करें तो देश के पूर्व प्रधानमंत्री रहे pv narsimha rao का जन्म 1921 में आंध्र प्रदेश के करीमनगर में हुआ था। उन्होंने हैदराबाद के उस्मानिया विश्वविद्यालय, बॉम्बे विश्वविद्यालय और नागपुर विश्वविद्यालय से पढ़ाई की थी। pv narsimha rao 21 जून 1991 से 16 मई 1996 तक प्रधानमंत्री रहे। एक कृषक और एक वकील रहे। नरसिम्हा राव ने 1971 में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री के रूप में भी कार्य किया था। pv narsimha rao ने अपने राजनीतिक कार्यकाल में कई मंत्रालय भी संभाले। 14 जनवरी 1980 से 18 जुलाई उन्नीस सौ चौरासी तक वह विदेश मंत्री रहे। जुलाई उन्नीस सौ चौरासी से दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी तक गृह मंत्री और दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी से सितंबर उन्नीस सौ पिचासी तक रक्षा मंत्री रहे।
राव को भारत की राजनीति का चाणक्य भी कहा जाता है। वे भारत में आर्थिक उदारीकरण के जनक माने जाते हैं। एम एस स्वामीनाथन की अगर बात करें तो भारत में हरित क्रांति के जनक रहे एम एस स्वामीनाथन का जन्म 1925 में हुआ था। उन्होंने तिरुवनंतपुरम के महाराजा कॉलेज से जूलॉजी में बीएससी की डिग्री प्राप्त की थी। साथ ही कोयम्बटूर कृषि कॉलेज से कृषि विज्ञान में भी बीएससी की डिग्री प्राप्त की थी। स्वामीनाथन ने भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान से कृषि विज्ञान में एमएससी की डिग्री और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय यूके से पीएचडी की डिग्री भी प्राप्त की थी। एम एस स्वामीनाथन की मृत्यु पिछले वर्ष यानी कि 2023 में चेन्नई में हुई थी। अब हम बात करेंगे लाल कृष्ण आडवाणी के बारे में। बीजेपी के दिग्गज नेता लाल कृष्ण आडवाणी 1986 से 90 और तिरानवे से अठानवे और 2004 से 5 तक बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे हैं। 1980 में भारतीय जनता पार्टी की स्थापना के बाद आडवाणी सबसे लंबे समय तक पार्टी के अध्यक्ष पद पर रहने वाले व्यक्ति हैं। संसद में लगभग तीन दशकों के अपने कार्यकाल के दौरान उन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व में गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री दोनों के रूप में कार्य किया है। 1999 से 2004 तक की सरकार के मंत्रिमंडल में वह पहले गृह मंत्री और बाद में उप प्रधानमंत्री भी बने। 1990 में सोमनाथ से अयोध्या तक राम मंदिर रथ यात्रा की शुरुआत करके अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण में लाल कृष्ण आडवाणी की केंद्रीय भूमिका रही है। कर्पूरी ठाकुर की अगर बात करें तो बिहार के दो बार के मुख्यमंत्री रहे कर्पूरी ठाकुर का जन्म समस्तीपुर जिले में 1924 में हुआ था। उन्होंने पहली बार दिसंबर 1970 से जून 1971 तक और दिसंबर 1977 से अप्रैल उन्नीस सौ नवासी तक दूसरी बार मुख्यमंत्री का पदभार संभाला था। कर्पूरी ठाकुर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और आरजेडी के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव सहित राज्य के कई नेताओं के गुरु भी रहे हैं। इसके साथ ही आज का ये विषय यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.